दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल civil site visit में। तो आज आपको मौका मिल रहा है एक सर्टिफाइड सिविल इंजीनियर बनने का, साइट इंजीनियर बनने का। तो वो मौका कैसे मिल रहा है और क्या-क्या चीज़ें चाहिए होती हैं एक सर्टिफाइड साइट इंजीनियर को। अगर आप सर्टिफाइड साइट इंजीनियर बन जाते हो तो जॉब काफ़ी जल्दी मिलती है, फिर आपकी ग्रोथ काफ़ी जल्दी होती है और सैलरी काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलती है। जो कंपनी स्किल्स डिमांड करती हैं अगर वो आपके पास हों तो आपको तो किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे को जॉब चाहिए, खुद कंपनी आपको हायर करेगी। देखो क्या ज़रूरत पड़ती है अगर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में आपको जाना है या हाईवे कंस्ट्रक्शन में। सबसे पहले लेआउट का काम आपको आना चाहिए, मतलब लेआउट कैसे करते हैं वो आपको आना चाहिए। एस्टिमेशन का आपको पता होना चाहिए, एस्टिमेशन कैसे किया जाता है। क्वांटिटी सर्वे का आपको नॉलेज होना चाहिए, रेट एनालिसिस का आपको पता होना चाहिए, सर्वेइंग का आपको पता होना चाहिए, बार बेंडिंग स्केड्यूल के बारे में, बिलिंग के बारे में, कॉन्ट्रैक्ट टेंडरिंग के बारे में, कंस्ट्रक्शन का जो प्रोसेस रहता है उसके बारे में, साइट की चेकलिस्ट क्या है, बीक्यू कैसे बनाते हैं, एमबी बुक राइटिंग कैसे रहती है, डीपीआर का फॉर्मेट जो होता है वो क्या है, project site visit, resume making और पोर्टफोलियो, ये सब चीज़ें कंपनी क्या करती है, डिमांड करती है आपसे। और अगर आपको आती हो तो आपको सैलरी भी मिलेगी और एक अच्छी जॉब भी मिलेगी। तो इसके लिए आप एक 10 मिनट की काउंसलिंग सेशन बुक करिए, फ्री में रहेगा वो, आपको पूरी गाइडेंस मिलेगी पूरा। ये ना सामने आप नंबर देख रहे हो nine triple one zero zero one two three four, आपको पूरा बताया जाएगा फील्ड के बारे में, आपके करियर के बारे में, सब चीज़ें। प्रैक्टिकल साइट ट्रेनिंग रहेगी जिसमें आपको पूरा प्रैक्टिकली सिखाया जाता है, आपको पूरा विजिट करवाया जाएगा। देख सान जैसे आप सामने पिक्स देख रहे हो, पूरा प्रैक्टिकली आपको रिलेट किया जा रहा है साइट के साथ। फिर आप ये कहाँ कहाँ ट्रेनिंग ले सकते हो, ये प्रैक्टिकल ट्रेनिंग आप कहाँ कहाँ ले सकते हो। आप अहमदाबाद से हो तो आप अहमदाबाद में ले सकते हो, आप भिलाई से हो भिलाई से ले सकते हो, भोपाल से ले सकते हो, बिहार से ले सकते हो, दिल्ली से ले सकते हो, जयपुर में हो तो जयपुर से, लखनऊ से, मथुरा से, पुणे से और प्रयागराज से। आप कहीं भी इस लोकेशन के इर्द गिर्द हो या इस लोकेशन पे आप जा सकते हो सीखने के लिए। आपको होगा क्या, 65%, पैंसठ परसेंट फी आपको जब आपकी प्लेसमेंट हो जाएगी ना तब आपको देनी होती है। मतलब आपको सिर्फ थोड़ा ही पैसा पहले देना है, बाकी प्लेसमेंट के बाद। और हर मंथ के पहली तारीख को क्या होता है, बैच स्टार्ट होता है और एक बैच में सिर्फ 20 सिविल इंजीनियर रखे जाते हैं। तो आपके पास मौका है ज्वाइन करने का और आगे बढ़ने का। और ट्रेनिंग क्यों इंपॉर्टेंट होती है, देखो कोई भी कंपनी है, एल एन टी है, टाटा है, एच सी सी, जे पी, कोई भी कंपनी है, वो क्या करती है, practical knowledge आपसे डिमांड करती है, वो ट्रेनिंग आपको ये देती है। टेक्निकल स्किल आपसे डिमांड करती है, वो देती है। आप सॉफ्टवेयर आपको आने चाहिए, वो आपको ये देती है। प्रॉब्लम सॉल्वर आप होने चाहिए, वो ट्रेनिंग आपको ये देती है। और पॉजिटिव एटीट्यूड और कॉमन सेंस, ये सब चीज़ें ट्रेनिंग के हेल्प से मिलती है। और हमारी कंट्री को इस समय अगले 10 सालों में अप्रॉक्स 4 मिलियन सिविल इंजीनियर चाहिए, और वो 4 मिलियन सिविल इंजीनियर सिर्फ ग्रेजुएट नहीं चाहिए, उनके पास स्किल्स होनी चाहिए, उनके पास नॉलेज होना चाहिए, तो वो आपको हायर करेंगे।
तो जॉब अगर पानी है तो आपको कोर्स ट्रेनिंग करना पड़ेगा। तो सर्टिफिकेट आपको मिलेगा, जैसे आपका कोर्स कंप्लीट होता है तो कुछ ऐसा सर्टिफिकेट मिलेगा जिसमें पूरा मेंशन है, आप यहाँ देख रहे हो। प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का पूरा डिटेल दिया कि आपको क्या क्या आता है। फिर हम बात करते हैं, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ कॉल कर सकते हो, सामने फ़ोन नंबर भी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, डायरेक्ट ज्वाइन भी कर सकते हो, कॉल भी कर सकते हो। तो जल्दी जाके अप्लाई कर लीजिए, क्योंकि सिविल गुरुजी का एक नारा है, कोट है, करना है खास, तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरुजी के साथ। तो आपके पास मौका है, जल्दी जाके अप्लाई कर लीजिए।